अब आपके पास कुछ एक्षिशन गीवन है इसमें आपको बताना है कि प्राइम फैक्टेशन जो हमारा होगा या नहीं होगा मतलब यह इक कज लिखे या नहीं लिखे तो देखे स्टार्ट करते हैं हम 24 का प्राइम फैक्टेशन इस टाइप सेंग करते हैं तो हमें कौन-कौन से नंबर मिले हैं 2 x 2 x 2 x 3 x 4 तो यहां पर कौन से नंबर है 2 x 3 x 4 तो यह इसका प्राइम फैक्टेशन नहीं है प्राइम फैक्टेशन के लिखे लिए हमें smallest नंबर चीए तो 2 x 2 x 2 x 3 x 2 x 3 x 4 आप यह बोलोगें कि इसका प्राइम फैक्टेशन करेंगे तो smallest नंबर से चलते हैं कि ऐसे वाले multi-climb है तो यह वाला जो है 1st हमारे पास कैसा आ गया 9 1st का आंसर क्या आ गया 9 जिसका फ्लेक्टेशन नहीं है 2nd में देखिए 56 का निकाली है 2 8 2 14 2 7 & 7 यह हो गया 2 x 2 x 2 x 2 x 7 अब देखिए इसमें असा लिखा है तीन बार तो 2 होना चाहिए एक बार 7 yes 7 x 2 x 2 x 2 x 7 यह ही वाली चीज लिखी हुई है कि 2 x 2 x 2 x 7 जै बिससे 7 आप गया है पीछे कोई 3 भी पड़ता है लेकिन सेम वह ही 4 चीज़े इसमें है और सेम वह ही तो इसमें क्या होगा इसका आंसर यस अब थर्ड में देखिए यहां से हमारे पास है 70 का 70 का जो हम लिखते हैं तो क्या होता है यहां से देखिए 70 का कितना आता है अब 4 में देखिए हमारे पास 4 में है 54 54 का देखिए आता है या नहीं 54 का हम कैसे रिखते हैं तो इसमें बलकुल सेम आपके पास यह वाली चीज होने चीए तो इस तांसर भी क्या हो गया तो यह था हमारे पास 9th कोशन आप देखिए 10th कोशन में है कि डेक्टर माइन आपको पास एक नंबर गीवन है आपको बताने है किया वो नंबर 45 से डिवाइड है आपके पास एक नंबर है 25110 इस जीविजबर भाई 45 आपको यह जो नंबर गीवन है इसको बताना है कि यह 45 से डिवाइड है या नहीं है आप देखिए 45 को हम कैसे लिखते हैं यह दो नंबर का प्रोडेक्ट होता है 5 का एंड 9 का किसका प्रोडेक्ट होता है 45 5 का एंड 9 का प्रोडेक्ट होता है प्राइम फेक्टरिजेशन और 45 45 का प्राइम फेक्टरिजेशन क्या होगा हमारे पास 5 इंटू 9 आंसर में लिखेंगे हम दा प्राइम फेक्टरिजेशन और 45 का 5 इंटू 9 हम लिख सकते हैं कॉरिकि 5 इंटू 9 करेंगे तो 45 अब 5 इंटू 9 इम इसके डिवसेप्रिटी चेकरनी 45, तो यह factor किसके है, 45 के तो factor रहे, अगर यह 5 और 9 से divided तो 45 से भी और डिवाइड, तो डिवाइड होगा ही होगा, तो देखिए, चरूप चैक करिए, अब से पहले हम देखेंगे, 25110, इसमें 5 से डिवाइड होने के लिए मैंने पास क्या होना चाहिए था, कि जो इसके पीछे बार नूमबर है तो 0 होना चाहिए, या फिर 5, तो लिखेंगे, unit place is, कितना है, 0, so it is divisible by, किसे divisible हो जाएगा, 5 से, so it is divisible by 5, तो यह क्या हो जाएगा, हमारा 5 से, जी वाइड हो जाएगा, चिक है, उसके बाद देखे, अब हमें चैक करने किसे करने है, 9 से चैक करने है, so 2, 5, 1, 1, 0, 2, 5, 1, 1, 0, यह divide होगा है यह नहीं होगा, 9 से divisibility क्या थी है, कि अगर इनका sum करें, वो 9 से divisible, 5, 4, 2, 7, or 2, 9, अब 9, 9 से divided हैं, तो क्या लिख देखें, sum of digits are divisible by 9, divisible by 9 से divisible है, divisible by 9, so the number is also divisible by 9, तो यह number भी क्या होगा, divisible हो जाएगा 9 से, अगर यह, यह जो इनका sum अगर 9 से divided हैं, तो यह जो number होगा, यह भी 9 से divided, अगर यह 5 और 9 से divided दोनों से, तो दो हम ले सकते हैं, so the number 25110 is divisible by 45, 45, अगर 5 और 9 दोनों से divided दोनों से दिवाइड दे नमबर 45 से भी आपका दिवाइड हो जाएगा, ठीक है, तो आज से लिएतना ही कर्ण करेंगे, लास्ट दो कोशिन बजाएगे, 3.5 के 11 and 12, अगर भामाँ में कर्ण देख ये छिवाछा लूगे